अब तक हमने एकाधिक विधि से एक अंकों और दो अंकों वाली संख्याओं को, एक दो अंकों वाली और तीन अंकों वाली संख्याओं को जोड़ना सीखा। अब उसी से रिलेटेड क्या है, अभ्यास है, क्वेश्चंस दिए हुए हैं, उन्हें हमें बनाना है। तो हम क्या है, दो, दो अंकों वाली संख्याओं को जोड़ना आसान होता है। तो देखते हैं कि तीन अंकों वाली एक एक क्वेश्चन को बनाकर देखते हैं, उसी प्रकार से सभी क्वेश्चन बनेंगे। तीन अंकों वाली संख्या को जोड़ के देखेंगे, कौन से बनाएं, फिफ्थ नंबर का, सैंतीस धन अट्ठाईस धन उन्नीस, सैंतीस धन अट्ठाईस धन उन्नीस, इन तीनों को जोड़ना है। किस विधि से? एकाधिक विधि से, है ना। एकाधिक विधि, एकाधिक मतलब कि बिंदु, एक बिंदु, एक बिंदु का मतलब क्या होता है यहाँ पे, एक होता है। <clears throat> क्या करेंगे, सबसे पहले इकाई के सात और आठ को जोड़ेंगे। सात और आठ को जोड़ने से क्या मिलेगा, फिर पंद्रह, पंद्रह में एक में पंद्रह में पाँच को लिखेंगे और एक पंद्रह का जो एक है उसे इकाई के दहाई के दो के ऊपर बिंदु लगा देंगे, हासिल लगा देंगे। कहाँ पे, बिंदु के रूप में दो के ऊपर। और पाँच को फिर से ऐड करेंगे किससे, प्लस फाइव, किससे ऐड करेंगे, नौ से। नौ धन पाँच, पंद्रह का जो पाँच है उसे यहाँ पे ऐड करेंगे, एक को दो के ऊपर में लिखेंगे बिंदु के रूप में। नौ धन पाँच बराबर कितना होगा, चौदह। अब चौदह का चार एक को यहाँ पे परिणाम के रूप में लिखेंगे और एक को बिंदु के रूप में एक, एक, एक दहाई में इकाई के ऊपर, दहाई में एक के ऊपर में बिंदु के रूप में लिखेंगे। अब दहाई के जितनी अंक, अंक है और बिंदु है उन्हें हमें जोड़ना है। <clears throat> तीन धन बिंदु धन दो धन बिंदु धन एक को जोड़ करके जितना आएगा उसे हमें लिखना है यहाँ पे। तीन धन बिंदु, बिंदु का मतलब है एक, धन दो धन बिंदु, बिंदु का मतलब यहाँ पे एक धन एक, तीन धन एक बराबर चार, चार धन दो बराबर छः, छः धन एक बराबर सात, सात धन एक बराबर आठ। कितना आया, आठ। तो टोटल कितना आएगा इन तीनों को जोड़ने पर, एट्टी फोर। आंसर क्या मिला हमें, एट्टी फोर। इसी प्रकार से एकाधिक विधि से हमें क्या करना है, बाकियों को जोड़ना है। अब एकाधिक चिन्ह मतलब कि एकाधिक चिन्ह मतलब कि बिंदु लगाकर घटाना सीखते हैं। अभी तक हमने जोड़ना सीखा, अब घटाना सीखते हैं। घटाने के ऐसे सवाल जहाँ संख्याओं का पुनर्संयोजन उधार लेने वाले प्रश्न करना पड़ता है, तब एकाधिक चिन्ह लगाकर घटाते हैं। जब क्या करना पड़ता है, घटाने वाले ऐसे क्वेश्चन जिसमें उधार लेना पड़ता है, है ना, किसी जोड़ने के लिए उधार, घटाने के लिए उधार, उधार कब लेते हैं, जब ऊपर वाली संख्या नीचे वाली संख्या से छोटी हो। जैसे ऊपर वाली संख्या यहाँ पे तीन है, यहाँ पे छः है, तब हम हमें इस दहाई वाले संख्या से उधार लेकर के इसे बड़े बड़ा बनाना पड़ता है, है ना, उसी से घटाते हैं। और जब ऊपर वाली संख्या छोटी हो तब हमें उधार लेने की ज़रूरत, सॉरी ऊपर वाली संख्या बड़ी हो तब उधार लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती। जैसे यहाँ पे आठ में पाँच घटाना है, कितना आएगा, तीन। तभी हमें क्या करना पड़ता है, जब उधार वाले चिन्ह लगाना पड़े तो एकाधिक चिन्ह लगाते हैं। यहाँ हमें वैदिक गणित के एक और अवधारणा परम मित्र का उपयोग करना पड़ता है। परम मित्र का उपयोग करना होता है। एकाधिक चिन्ह लगाकर हम क्या पढ़ रहे हैं, घटाना पढ़ रहे हैं ना। तो एकाधिक चिन्ह लगाने वाले तब होते हैं जब हमें किसी उधार लेने वाले प्रश्न को घटाने के लिए उपयोग करना हो। यहाँ हमें वैदिक गणित की एक और अवधारणा परम मित्र का उपयोग करना पड़ता है। ऐसी दो संख्याएं, परम मित्र किसे कहते हैं, ऐसी दो संख्याएं जिनका योगफल कितना हो, दस हो, उसे हमें उसे हम क्या कहते हैं, परम मित्र। दस होता है। एक दूसरे की परम मित्र कहलाते हैं। जैसे तीन का परम मित्र क्या होगा, सात, और सात का परम मित्र क्या है, तीन। तीन का परम मित्र सात, सात का परम मित्र तीन, क्योंकि सात धन तीन बराबर कितना होता है, दस। इसी तरह छः का परम मित्र चार, चार का परम मित्र छः, क्योंकि छः धन चार बराबर भी होता है दस। पाँच स्वयं का सममित्र है, क्योंकि पाँच धन पाँच बराबर भी होता है दस। पाँच और पाँच दोनों एक दूसरे के ही परम मित्र हैं। आइए एक उदाहरण से घटाने की को की क्रिया को समझते हैं। उदाहरण हल करें। छत्तीस में सत्रह घटाना है, छत्तीस में सत्रह घटाना है। छः से सात को नहीं घटा सकते, छः क्योंकि छोटा संख्या है और सात बड़ा है, तो सात के परम मित्र मतलब कि तीन को छः से जोड़ने पर तीन धन छः, तीन क्या है, सात का परम मित्र है। तीन धन छः करने पर क्या मिलेगा हमें, नौ मिलेगा। नौ को यहाँ पे लिख देना है, इसे परिणाम के रूप में नीचे लिख देना है और एक को एक के ऊपर मतलब कि दहाई में जो एक है उसके ऊपर एकाधिक चिन्ह लगा देना है। इसका ए, सात का परम मित्र को छः से जोड़ना है, जिसे यहाँ पे लिखना है, और एक को एक मतलब कि इसे पर नीचे लिखें और एक के ऊपर एकाधिक चिन्ह, एक के ऊपर एकाधिक चिन्ह लगाना है। अब क्या करना है, अब तीन में से एक एकाधिक चिन्ह और एक यानी दो घटाना है। तीन में से एक और एकाधिक चिन्ह दोनों को जोड़ करके दो घटाना है, मतलब कि एकाधिक चिन्ह को एक मानेंगे और एक बराबर हो जाएगा दो, और तीन में से दो घटाना है तो हमें क्या मिलेगा, एक मिलेगा। तीन में से दो घटाने पर एक मिलेगा, एक मिलेगा। इसे परिणाम के रूप में नीचे लिखना है, उन हल उन्नीस मिलेगा। हमें आंसर क्या मिलेगा, उन्नीस। जिसे हम साधारण विधि से भी हासिल वाला लेकर <clears throat> उधार लेने वाले विधि से भी बनाएंगे तो हमें उन्नीस ही मिलेगा। दूसरा उस उदाहरण देखते हैं, उसी में घटाने वाले में ही दूसरा उदाहरण देखते हैं। इसमें क्या करना है, पचहत्तर में अट्ठाईस को घटाना है। अब पचहत्तर मतलब कि पाँच है इकाई में और आठ है, अट्ठाईस में आठ है और पचहत्तर में पाँच है। पाँच में से आठ नहीं घटा सकते। आठ का परम मित्र क्या होगा, दो। आठ का परम मित्र दो, क्योंकि आठ धन दो बराबर होता है दस। तो <clears throat> दो को क्या करना है, पाँच में से जोड़ना है। दो को आठ का परम मित्र दो निकालना है और दो को हमें पाँच में जोड़ करके यहाँ पे लिखना है। तो पाँच में जोड़ने पर हमें मिलेगा सात, जिसे यहाँ पे लिखना है, परिणाम स्वरूप नीचे लिखें। दो के ऊपर क्या लगाना है, जब परम मित्र के साथ जोड़ेंगे तो दो के ऊपर एकाधिक चिन्ह लगा देंगे, दहाई में दो के ऊपर एकाधिक चिन्ह लगा देंगे। अब सात में से दो धन एक यानी तीन घटाना है, दो धन एक कर लेना है और सात में से उसे घटा देना है। दो धन एक बराबर तीन, तो सात में से तीन घटाने पर क्या मिलेगा, चार मिलेगा। इसे परिणाम स्वरूप नीचे लिखना है। हल क्या मिलेगा हमें, फोर्टी सेवन। इससे क्या होगा, एकाधिक चिन्ह लगाने से जो हम घटाते हैं उसे हमें घटाने में आसानी पड़ती है। अब क्या देखते हैं, उसी उसी घट एकाधिक चिन्ह के विधि से हमें घटाने वाले में कुछ क्वेश्चन दिए हुए अभ्यास एकाधिक चिन्ह लगाकर घटाना है, उसे हमें बनाना है। तो देखते हैं घटा करके बहत्तर में अठारह घटाना है। पहला क्वेश्चन क्या है, बहत्तर में अठारह को घटाना है, किस विधि से, एकाधिक चिन्ह जो कि बिंदु होता है उसे हमें क्या करना है, घटाना है। अब क्या करना है, आठ का आठ का परम मित्र क्या होगा, दो होगा, क्योंकि आठ धन दो बराबर क्या होता है, दस होता है। आठ का परम मित्र दो, दो को हमें क्या करना है, इस दो से जोड़ देना है। दो को जोड़ देना है किससे, ऊपर वाले दो से जोड़ने पर हमें क्या मिलेगा, चार, जिसे हमें परिणाम स्वरूप यहाँ पे लिख देना है। और दहाई में एक के ऊपर परम एकाधिक चिन्ह लगाना है। एकाधिक चिन्ह जो है बिंदु, उसे दहाई के एक के ऊपर में लगाएंगे। अब क्या करना है, सात से दो धन एक, दो धन बिंदु बना, एक धन बिंदु को जो कि क्या आएगा, बिंदु मतलब कि एक, दो को सात से घटाना है, क्या मिलेगा, दो को सात से घटाने पर पाँच, फिफ्टी फोर इसका आंसर होगा। ऐसा तब करते हैं जब ऊपर वाली संख्या क्या हो, छोटी हो नीचे वाली संख्या से, क्योंकि दो को हम आठ से नहीं घटा सकते, सॉरी <clears throat> आठ को हम दो से नहीं घटा सकते, इसलिए आठ का एक, आठ का परम मित्र लेंगे क्या, दो, जिसे आठ का परम मित्र क्या होता है, दो, जिसे दो से जोड़ना है और आंसर को यहाँ पे लिख देना है, दो धन दो बराबर चार। अब जो परम एकाधिक चिन्ह लगाए लगाएंगे क्यों, क्योंकि परम मित्र निकालने हैं परम मित्र विधि से, एकाधिक चिन्ह लगाएंगे ऊपर में, एक के ऊपर में, और उसे हम जोड़ देंगे एक के साथ, चिन्ह को जोड़ेंगे और सात से घटाएंगे, कितना मिलेगा, फिफ्टी फोर, जो कि हमारा आंसर होगा। इसी प्रकार सभी क्वेश्चन को हमें हल करना है। अब देखेंगे गुणा, इसी में आगे अब देखेंगे हम क्या, गुणा। गुणा के क्वेश्चन देखते हैं। देखो, समझो, पूरा करो। ये एक एक पजल टाइप का दिया हुआ है, पजल ही है, उसे हमें देखना है, समझना है और देखना है कि क्या करना है। छः सात आठ, यहाँ पे तीन संख्या दी हुई है त्रिकोण में, तो छः सत्ते कितना होता है, बयालीस। उसी प्रकार से छः को आठ से गुणा करके आंसर को यहाँ पे लिखना है, सात को आठ से गुणा करके यहाँ पे आंसर को लिखना है। तो एट सिक्स कितना होता है, फोर्टी एट, आठ छिका अड़तालीस, आठ सत्ते छप्पन। उसी प्रकार से इन्हें भी हमें सॉल्व करना है। दस पाँच तीस, तो दस ती, दस को तीस से गुणा करने पर हमें क्या मिलेगा, तीन सौ। क्या दिया हुआ है, तो बीच की संख्या दी हुई है, उसी प्रकार से दस से पाँच को गुणा करना है, तीस को पाँच से गुणा करके बीच में उसका आंसर को लिखना है। दस पंच है पचास और पाँच ती को गुणा करना है तीस से, दस पंचे पचास और पाँच को तीस से गुणा करने पर क्या मिलेगा? पाँच शून्य शून्य, पाँच तिया पंद्रह, एक सौ पचास। उसी प्रकार पंद्रह छः और अट्ठारह, छः अट्ठारह को छः से गुणा करने पर क्या मिलेगा? एक सौ आठ। पंद्रह छिक्का कितना होता है और पंद्रह को अट्ठारह से गुणा करने पर जो जो मिलेगा उसे यहाँ पे लिखना है। पंद्रह को छः से गुणा करने पर जो मिलेगा उसे यहाँ पर इस खाली जगह पे लिखना है। तो पंद्रह गुणित छः बराबर छिका तीस के शून्य हासिल में तीन, पाँच एक छः कम छः, छः तीन नौ, नब्बे। पंद्रह छिक्का नब्बे। और पंद्रह को अठारह से गुणा करने पर जो मिलेगा उसे हमें यहाँ पे लिखना है। पंद्रह गुणित अट्ठारह, आठ पाँच छः चालीस के शून्य हासिल में चार, आठ एक आठ, आठ नौ दस ग्यारह बारह, एक सौ बीस, पंद्रह जीरो पाँच छः सात दो, दो सौ सत्तर। पंद्रह गुणित अठारह का क्या मिला? सत दो सौ सत्तर, नब्बे, दो सौ सत्तर। और इसी प्रकार से इन पहेलियों को हमें क्या करना है? गुणा करके निकालना है। आगे हम क्या पढ़ेंगे? गुणा का और भी क्वेश्चंस हैं, उन्हें हमें पढ़ना है।